जो लोग मुक्ती की चाहा रखते हैं, उनके लिए ये आयाम जिसे हम महाकाल कहते हैं, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। महाकाल मंदिर ये आपको अस्तित्व की जड़ों से हिला देगा। शिव एक ऐसे देवता हैं, जिन्हें नाम नहीं देना चाहिए। क्योंकि उन्हें नाम देना, उन्हें सीमित और छोटा करने जैसा है। साथ ही साथ, उनके कई सारे नामों का संग्रह भी इस अवरणिय रहस्य को प्रकट करता है। कि वो कौन है। या इस अवरणिय रहस्य को कि ये स्रिष्टी क्या है। उनके तमाम रूपों में काल बहरव या महाकाल एक महत्वपूर्ण और साथ ही उग्र रूप है। महाकाल के रूप में वो समय के स्वामी है। काल बहरव के रूप में वो समय के विनाशक है। काल का अर्थ है समय। समय का आपको जो अनुभव है वो बस अस्तित्व का चक्र में घूमना है। प्रिथ्वी एक बार घूमती है वो एक दिन होता है। चंद्रमा प्रिथ्वी का चकर लगाता है उसे एक महीना कहते है। प्रिथ्वी सूर्य का चकर लगाती है वो एक साल हो जाता है। हर चीज जिसे आप समय मानते हैं, आपकी घड़ी भी चक्रों से जुड़ी है। हर चीज जो भौतिक है, वो चक्रिय प्रकृती की है। अनु से लेकर ब्रह्मान तक, हर चीज जो भौतिक है, वो स्वभाविक रूप से चक्रिय प्रकृती की है। और अपने भौतिक अस्तित्व के कारण और आप जो हैं उसकी भौतिक प्रकृति के साथ आपके जुडाव के कारण आपको समय का बोध है अब आप यहां बैठे हैं क्यूंकि आपके पास एक शरीर है इसलिए वो समय का हिसाब रख रहा है जब आप जीवन की चक्रिय गती से मुक्त हो जाते हैं तो हम कहते हैं कि आपने मुक्ति पालिय हैं या मुक्ष पालिया तो जो लोग मुक्ति की चाहर रखते हैं जो लोग मुक्ष प्राप्त करना चाहते हैं उनके लिए ये आयाम जिसे हम महाकाल कहते हैं सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। एक बार ऐसा हुआ। महान संत शुक्रचार्या। जो दानवों के गुरु थे। उन्होंने शिव की भक्ती में गोर तपस्या की। और शिव को प्रकट होना पड़ा। जब वे प्रकट हुए तो शुक्रचार्या ने अमर होने का वर्दान मांगा। फिर शिव बोले ये संभव नहीं है। जो भी जन लेता है उसे मरना पड़ता है। कुछ और मांगो। फिर शुक्रचार्या ने कहा, मुझे काया कल्प की शक्ती दीजिए। जिससे मैं किसी भी तरह के घाव, किसी भी तरह की बीमारी को ठीक कर सकूँ। मुझे ऐसी शक्ती दीजिए। शिव जो परम उपचारक हैं, सभी जड़ी बूटियों और औशदियों के स्वामी होने के नाते। शुक्रचारय को संजीवनी मंत्र दिया, वो मंत्र जो लोगों की किसी भी प्रकार की बीमारी या किसी भी तरह के घाव या चोट को ठीक कर सकता था। जब शुक्रेचार्य को ये संजीवनी मंत्र मिल गया तो दानव बहुत ही निडर हो गए और वे युद्ध के बाद युद्ध छेड़ने लगे सभी दानव जो युद्ध में जखमी हो जाते थे किसी भी तरह के कमभीर कहाव से शुक्रेचार्य उन्हें संजीवनी मंत्र से ठीक कर देते थे तो इस वज़े से दानवों की सेना एक पी आदमी खोए बिना लगातार लड़ सकती थी देवता बहुत चिंतित हो गए और उन्हें लगा कि ये बहुत अन्याय पूरुण युद्ध है क्यूंकि आप चाहे कितना भी लड़ ले वे मरते ही नहीं मगर हम मर जाते हैं तो वे ब्रह्म के पास गए ब्रह्म ने हस्तिक्षेप किया और शिव से कहा आपने शुक्रेचार्य को इस तरह की शक्ती दी है आपको उन्हें मारना होगा नहीं तो दुनिया में पूरी तरह असंतुलों आ जाएगा दानव देवताओं के खिलाफ अनुचित फायदे में है फिर शिव बोले उन्हें मारने की कोई जरुवत नहीं है मैं उन्हें काबू में कर लूँगा तो जब देवों और दानवों का युद्ध चल रहा था शुक्रचारिय मंत्र पड़ रहे थे और सभी दानवों की चोटों और घावों को ठीक कर रहे थे तभी सीमा के पार से एक खतरनाक जीव एक राक्षसी जिसका नाम कृतिका था एक भायानक रूप में प्रकट हुई वो शिव की एक गण थी उसने आकर शुक्रचारिय को अपनी कोख में खींच लिया और वे वहाँ एक भुरून की तरह रहे और वे काबू में आ गये फिर देवताओं और दानवों के बीच संतुलन कायम हो गया अधिक उचित और न्यायपूरुन युद्ध लड़े गए फिर भ्रम्म बहुत हैरान हुए और उन्होंने सोचा सिर्फ महाकाल ही ऐसा कर सकते हैं इंसान को मारे बिना वो पूरी तरह उसके जीवन को काबू में कर सकते हैं शुक्रचार्य क्रेतिका की कोख में ही रहे और संजीवनी मंत्र बेकार हो गया या दूसरे शब्दों में महाकाल ने शुक्रचार्य के लिए समय को रोक दिया जिससे वो आगे नहीं बढ़ सके जब हम परे जाने की बात करते हैं जब हम अध्यात्मिक्ता योग की बात करते हैं हम देखते हैं कि किस तरह समय और स्थान की सीमाओं से परे जा सके क्यूंकि समय और स्थान अस्तित्व की भौतिक्ता से जुड़े हैं एक बार आप अध्यात्मिक होने की चाहा करते हैं उसका ये अर्थ है कि आप भौतिक से अधिक कुछ होने की चाहा कर रहे हैं एक बार आप भौतिक से कुछ अधिक हो जाते हैं उसका आर्थ है कि आप समय और स्थान की सीमाओं से परे जाना चाहते हैं. महाकाल मंदिर में जिस लिंग की प्राण प्रतिष्टा की गई है, उसकी प्रकृती बेहद असाधारन है. ये आपको अस्तित्व की जणों से हिला देगा. ये प्राण प्रतिष्टा वाकई अद्भुत है. इसका एक मात्र मकसद है कि ये किसी तरह आपको विलीन कर दे. इस मंदिर में पूरी तैयारी के साथ जाना चाहिए, क्यूंकि ये बहुत शक्तिशाली है, और कमजोर दिलवालों के लिए नहीं है. ये आपको अंदर से हिला देता है. हर दिन महाकाल को जो भेंट, अर्पित की जाती है, वो शम्शान से लाई गई ताजा राख है, क्यूंकि उन्हें ये ही पसंद है. और वो जैसे हैं, उन्हें वैसा बनाए रखती है. दुर्भाग्य से मैंने सुना है कि, हम इतने सभ्य होते जा रहे हैं, अब शायद कुछ आंदोलन कारियों के विरोध के कारण, वो शम्शान की राख का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं, दुर्भाग्य से वो गाए या बैल के गोवर का इस्तमाल कर रहे हैं. ये सिर्फ संस्कृती से जुड़ी चीज नहीं है, इसके पीछे एक विज्ञान है अगर हम शम्शान से राख लाएं और कोई दूसरी राख लाएं मैं आपको दिखा सकता हूँ कि दोनों में क्या फर्क है अनुभव के स्तर पर दोनों में बहुत बड़ा अंतर है और ये बहुत महत्वपूर है कि इस प्रक्रिया को जारी रखा जाए क्यूंकि महाकाल का स्वभाव यही है इस महाकाल रूप की मौजूदगी ही ऐसी है कि आपके वहां जाने पर सब कुछ वीलीन हो जाता है सब कुछ जल कर राख हो जाता है इसका आर्थ है कि आप बहुत एक से मुक्त हो जाते है ये आपको परम मुक्ती की ओर ले जाता है अगर आप इसे कोमलता से करना चाहते हैं तो हमारे पास यहां सब कुछ है अगर आप उसे जबर्दस तरीके से करना चाहते है अगर आप वाके जोर का धक्का चाहते हैं और आप कमजोर दिल वाले नहीं हैं तो महाकाल मंदिर एक अद्भूत प्रक्रिया है पूर्वारुकमिवबन्धनांगत् योर्मुक्षी नहीं हाम्रत्वारु प्रक्रिया है